दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम CLASS 10 का पहला chapter ALETTER TO GOD लेकर आए हैं, जिसमें कि जो पहला चैप्टर है हमारा ALETTER TO GOD, इसके लेखक जो हैं जी एल फ्लुएंट्स हैं। तो ये क्लास हमारी लगातार चलती रहेगी और पूरा जो है CLASS 10 की जो ENGLISH है लिटरेचर पूरा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए, तो पहला चैप्टर जो स्टार्ट होता है, किताब आप लोग अपने आगे रख लीजिएगा और मैं जो है इसी से समझा दूंगा। क्या कह रहा है कि the house the only one in the entire valley sat on the crest of a low hill. The house मतलब अकेला घर, द ओनली माने अकेला, द हाउस मतलब घर, द ओनली माने अ-, अकेला, on in the entire valley संपूर्ण घाटी में, सैट माने स्थित था, ऑन द क्रीस्ट माने चोटी पर, ऑफ ए लो हिल एक निचली पहाड़ी के, मतलब कि संपूर्ण घाटी में एक अकेला घर निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। फ्रॉम हिज हाइट जिसकी ऊंचाई से, वन माने कोई भी, कुड सी देख सकता था, क्या देख सकता था, द रिवर नदियाँ, the field of ripe corn पके हुए अनाजों के खेत, डॉटेड मीन्स लदे हुए, विथ फ्लावर्स मतलब फूलों से, फूलों से लदे हुए और पके हुए अनाजों के खेत कोई भी देख सकता था। दैट ऑलवेज जो हमेशा, प्रॉमिस्ड मीन्स वादा करता था, ए गुड हार्वेस्ट एक अच्छी फसल का, द ओनली वन थिंग केवल एक वस्तु, द अर्थ मतलब पृथ्वी को, नीडेड माने आवश्यकता थी, वाज ए डाउन पुअर मतलब एक हल्की बौछार, और ए लीस्ट शॉवर या फिर वर्षा। तो फिर से देखेंगे कि the house the only one in the entire valley sat on the crest of a low hill, यानी कि संपूर्ण घाटी में एक अकेला घर जो कि निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। From his height one could see जिसकी ऊंचाई से कोई भी देख सकता था, the river and the field of ripe corn dotted with flower मतलब पके हुए अनाजों के, पके हुए अनाजों को फूलों से लदे हुए पौधे और नदियों को कोई भी देख सकता था। That always promised a good harvest जो कि सदैव एक अच्छी फसल का वादा करता था। The only one thing the earth needed was a downpour और लीस्ट ए शॉवर मतलब पृथ्वी को केवल एक चीज़ की आवश्यकता थी, या तो हल्का मूसलाधार वर्षा या फिर एक बौछार। Throughout the morning Lencho, throughout the morning Lencho अगली सुबह यानी कि लेंचो उठ करके, Who knew जो जानता था his field अपने खेतों को इंटीमेटली घनिष्ठता से। Who knew जो जानता था his fields अपने खेतों को इंटीमेटली घनिष्ठता से, हैड डन नथिंग कुछ किया नहीं, एल्स बल्कि, but see the sky towards the north east. But see the sky मतलब आकाश की ओर देखा, टू the north east यानी कि उत्तर और पूर्व की ओर। मतलब कि अगली सुबह लैंचो उठा और कुछ करने के बजाय वह आकाश की तरफ नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर और पूर्व की दिशा में देखा और भविष्यवाणी की। क्या भविष्यवाणी की? कि now we are really to get some water woman. मतलब लैंचो अपनी वाइफ से बता रहा है कि अब हम कुछ पानी पाने जा रहे हैं। नाउ माने अब, वी आर रियली माने हम हैं, गोइंग टू सम वाटर कुछ पानी पाने, ओमेन औरत, मतलब अपनी वाइफ से बता रहा है कि अब हम कुछ पानी पाने जा रहे हैं। The women मतलब औरत, हु वाज प्रिपेयरिंग सपर मतलब कि औरत जो शाम का भोजन बना रही थी, रिप्लाइड उत्तर दिया, यस गॉड्स विलिंग हाँ भगवान की इच्छा। The older boys were working in the field जो बड़े लड़के थे वो खेत में काम कर रहे थे, while the smaller ones were playing near the house जबकि जो छोटे बच्चे थे वो खेत के बगल खेल रहे थे। अनटिल, अनटिल मीन्स तक, the woman called to them all मतलब जब तक औरत उन लोगों को बुला नहीं लेती तब तक जो बड़ा लड़का था वो खेत में काम कर रहा था और जो छोटा लड़का था वो घर के बगल खेल रहा था। आगे देखिए, औरत बुलाती है कि कम आओ फॉर डिनर मतलब शाम के भोजन के लिए, रात्र के भोजन के लिए आओ। It was during the meal यह भोजन का समय था। दैट माने कि, जस्ट माने ठीक, एज ठीक ऐसा ही, मतलब यह भोजन का समय था कि ठीक ऐसा ही लैंचो हैड प्रेडिक्टेड यानी कि जैसा कि लैंचो ने भविष्यवाणी की थी। Big drop of rain began to fall, big drops माने बड़ी बड़ी बूंदें, ऑफ रेन मतलब वर्षा की, बिगैन टू फॉल गिरना प्रारंभ हो गई। In the north east, north east मतलब उत्तर और पूर्व से, huge mountains of clouds, huge माने बड़े बड़े, माउंटेन्स ऑफ क्लाउड मतलब पर्वतों के समान बादल, could be seen approaching, could be seen मतलब दिखाई दिए, अप्रोचिंग माने आते हुए। The air was fresh and sweet, जो हवा थी वो फ्रेश यानी कि ताज़ी, एंड स्वीट मतलब मधुर थी, जो हवा थी वो ताज़ी और मधुर थी। The man went out for no other reason than To have the pleasure of feeling the rain on his body. The man went out for no other reason. The man मतलब आदमी, वेंट आउट माने बाहर गया, फॉर नो अदर रीजन किसी अन्य कारण से नहीं गया, than to have the pleasure of feeling the rain on his body, बल्कि वह अपने शरीर पर वर्षा की बूंदों का आनंद लेने गया। आगे देखिए लिखा है to have the pleasure of feeling the rain on his body, जो कि बताया कि वह अपने शरीर पर वर्षा का आनंद लेने के लिए गया। एंड माने और, when he return जब वह लौटा, ही एक्सक्लेम्ड उसने वर्णन किया, मतलब जब वो वर्षा की बूंदों का आनंद लेकर लौटा तो वो क्या बताता है कि these are not rain drops, यह वर्षा की बूंदें नहीं हैं, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई जो आकाश से गिर रही हैं, जो आकाश से ये गिर रहा है ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं। देयर आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं। The big drops are 10 cent, जो बड़े सिक्के हैं वो 10 सेंट के हैं। And the little ones are fives, और जो छोटे सिक्के हैं वो 5 सेंट के हैं। मतलब जो बड़े सिक्के हैं वो 10 रुपए के सिक्के हैं और जो छोटे सिक्के हैं वो 5 रुपए के सिक्के हैं। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with it its flowers. With a satisfied expression, एक संतुष्टि भरी निगाह से, ही रिगार्डेड उसने देखा, the fields of ripe corn with its flower, जो प-, पके हुए अनाज के पौधे थे उनके फूलों को एक संतुष्ट भरी निगाह से देखा। Draped in a curtain of rain, drop मतलब बूंदें, in a curtain of rain मतलब कि वर्षा की, बट माने लेकिन, सडनली मीन्स अचानक, a strong wind began to blow, लेकिन अचानक एक स्ट्रॉन्ग विंड मतलब एक मजबूत हवा अर्थात आंधी चलना शुरू हो गई। And along with the rain very large hail stone began to fall, और वर्षा के साथ साथ बड़े बड़े पत्थर गिरना शुरू हो गए। These truly did resemble new silver coins, और जो ये बर्फ के टुकड़े गिर रहे थे ये वास्तव में नए चांदी के सिक्के प्रतीत हो रहे थे। लेंचो ने तो अभी यही कहा कि जो छोटी बूंदें हैं वो 5 रुपए की, जो बड़ी बूंदें हैं वो 10 रुपए की, लेकिन अब तो सच में जो है जो बर्फ गिर रही थी उससे पता चल रहा था कि ये सिल्वर कॉइन्स हैं। Exposing themselves to the rain, exposing मतलब झोंक देना, फ्री कर देना, छूट दे देना, देमसेल्फ मतलब स्वयं को, टू द रेन मतलब वर्षा में, रैन आउट बाहर दौड़े, टू कलेक्ट इकट्ठा करने के लिए, द फ्रोजन पल्स जमी हुई मोतियां, द बॉयज यानी कि द बॉयज एक्सपोजिंग देमसेल्फ बच्चों ने स्वयं को झोंक दिया, टू द रेन्स वर्षा में, ran out to collect the frozen pearls मतलब कि जो जमी हुई मोतियां अर्थात जब बर्फ गिरने लगी तो बच्चे स्वयं को बर्फ को पकड़ने के लिए दौड़े, यानी कि बर्फ को एकत्रित करना, इकट्ठा कर दिए। फिर आगे देखिए, it's really getting bad now, आदमी बोलता है यानी कि लेंचो बोलता है कि it's really getting bad now, यह वास्तव में अब गलत हो रहा है। एक्सक्लेम्ड द मैन, मन मतलब आदमी ने वर्णन किया, मतलब लेंचो ने कहा कि यह अब वास्तव में गलत हो रहा है। आई होप, मैं आशा करता हूँ, इट पासेज क्विकली, मैं आशा करता हूँ कि यह शीघ्र ही गुजर जाएगा। It did not pass quickly, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, यह आसानी से, यह जल्दी नहीं गुजरा। For an hours the hail rained on the house, जो मतलब कि एक घंटे तक ओले जो थे वो गिरते रहे। कहाँ कहाँ गिरे देखिए, द हाउस घर पर, द गार्डन बगीचे में, द हिल साइड पहाड़ी की तरफ, द कॉर्न फील्ड पके हुए अनाजों की तरफ, ऑन द होल वैली और संपूर्ण घाटी में, यानी कि एक घंटे तक संपूर्ण घाटी में बर्फ गिरती रही। द फील्ड वाज वाइट, खेत जो है सफ़ेद हो गया। एज if माना कि जैसे, देखिए इसका प्रयोग आता है, एज if मतलब होता है माना कि जैसे। तो द फील्ड वाज वाइट, खेत सफ़ेद हो गया था। एज if माना कि जैसे, कवर्ड विथ साल्ट, नमक से ढक दिया गया हो। Not a leaf remained on the trees, एक भी पत्ते पेड़ में शेष नहीं बचे। The corn was totally destroyed, फसल पूरी तरीके से नष्ट हो चुकी थी। The flowers were gone from the plants, और जो फूल थे वो पौधों से जा चुके थे। फिर आगे देखिए, the flowers were gone from the plants, फूल पौधों से जा चुके थे। Lencho's soul was filled with sadness, Lencho की आत्मा दुख से भर गई। When the storm had passed, जब तूफान गुजर गया, he stood in the middle of the field, वह खेतों के बीच में खड़ा हुआ, and said to his son, और अपने बच्चे से कहा, क्या कहा, a plague of locusts would, a plague of locusts मतलब टिड्डियों का दल जो होता है वो भी वुड क्या करता, would have left more than this, मतलब इससे अधिक छोड़ता। मतलब टिड्डियों का जो समूह था अगर उसका आक्रमण पड़ता, मतलब अगर की, की, कीड़े लगते पेड़ में तब भी इससे अधिक छोड़ते। The hail has left nothing, लेकिन ओले ने कुछ नहीं छोड़ा। This year we will have no corn, इस वर्ष हमारे पास कोई भी फसल नहीं होगी। That night was a sorrowful one, यह रात्रि एक दुख भरी रात होगी। All our work for nothing, और हमारा सारा कार्य बेकार हो गया। There is no one who can help us, और यहाँ कोई नहीं है हु कैन हेल्प अस जो हमारी मदद कर सकता है। We will all go hungry this year, हम सभी इस वर्ष भूखे रह जाएंगे।
अब इसके आगे जो है हम अपना जो नेक्स्ट पार्ट लेके आएंगे उसमें इसके आगे का डिस्कस करेंगे और दो पार्ट में ये पूरा ख़त्म हो जाएगा। ठीक, तो आप जो है अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, तथा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए कि हाँ सर हमें समझ में आ गया, कमेंट भी कीजिए, और ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे और हम आपको लगातार इससे अच्छी अच्छी वीडियो देते रहेंगे। धन्यवाद।